एक बार साधु सुंदर सिंह सुसमाचार प्रचार करने के लिए टिबेट गए। वहाँ के लामा ने दो बार साधु सुंदर सिंह को धमकी दिए, यदि अगले बार तुम हमारे देश में प्रवेश करोगे मैं तुमको मार डालूंगा, तुमको कठिन शिक्षा दूंगा। साधु सुंदर सिंह को धमकी दिया। अब दूसरी बार साधु सुंदर सिंह सुसमाचार प्रचार करने के लिए टिबेट देश आए। ये बात उस लामा को मालूम हुआ। उसने साधु सुंदर सिंह को बुलाया और उसे एक भयानक खड्डे में डाल दिया। उस खड्डे में सिर्फ उन लोगों को डालते हैं जो कि दूसरे व्यक्ति को घात करते हैं, उन्हीं को उस खड्डे में डालते हैं। अब साधु सुंदर सिंह को उस खड्डे में उस लामा ने डाल दिया और उस खड्डे के ऊपर उन्होंने एक ढक्कन लगाए और ढक्कन पर की चाबी उस लामा के पास था। तीन दिन बीत गए। उस खड्डे में ढेर सारे स्केलेटन्स है, बहुत सारे सांप है, चूहे हैं, पानी नहीं है पीने के लिए, खाने के लिए भोजन नहीं है, पूरा अंधेरा है, बहुत सारे लाशों की बदबू आ रही है। साधु सुंदर सिंह तीन दिन उसी तरह उस खड्डे में रहा। तीन दिन परमेश्वर की स्तुति करता रहा। परमेश्वर तेरा धन्यवाद करता हूँ क्योंकि तूने मुझ पर अनुग्रह किया है, तेरे लिए इतने मुश्किलों को सहने का सामर्थ्य दिया है, तेरा धन्यवाद करता हूँ प्रभु, कहकर साधु सुंदर सिंह परमेश्वर की स्तुति कर रहा है। तीन दिन बीत गए, सांस लेने भी बहुत तकलीफ हो रहा था। साधु सुंदर सिंह को ब्रीथिंग प्रॉब्लम हो गया। तब साधु सुंदर सिंह ने अपने मन में से एक पुकार को परमेश्वर के सामने रखा कि प्रभु मुझे बचा ले। जब प्रभु ने इस प्रार्थना को सुना तो थोड़ी देर में ही खड्डे का ऊपर का ढक्कन खुला और ऊपर से लेकर एक रस्सी नीचे आया। साधु सुंदर सिंह जल्द से उस रस्सी को पकड़कर धीरे धीरे ऊपर चढ़ा और उस खड्डे से बाहर आया। जब बाहर आकर देखने लगा तो कोई भी व्यक्ति उसे दिखाई नहीं दिया। आगे जाकर देखा कि ये रस्सी कहाँ से आया है, तो वो रस्सी एक पेड़ के पीछे बांधा गया था। आसपास चारों तरफ देखने लगा, कोई भी नहीं है। तब उसने एहसास किया कि प्रभु ने उसे मदद करने आया है। देखिए कितना अद्भुत कार्य है। जब साधु सुंदर सिंह ने प्रभु से प्रार्थना किया, हे प्रभु मुझे बचा ले, जब उसके मन में से उसने एक आवाज़ दिया कि प्रभु मुझे बचा ले, तो प्रभु ने उसे सहायता किया। आज परमेश्वर आपसे कह रहा है, जितना भी तकलीफ हो, जितना भी मुसीबत हो, परमेश्वर कहता है कि मैं तुम्हें बचाऊंगा। एक बार ऐसा हुआ कि यीशु मसीह के चेले नाव में यात्रा कर रहे हैं, तो प्रभु यीशु उस जिला पर चलते हुए आए और उसे देखकर चेले डर कर पुकारने लगे, ये भूत है, ये भूत है। तब यीशु ने कहा, डरो मत, मैं हूँ। पतरस ने कहा, हे प्रभु यदि तू है तो मुझे आज्ञा दे कि मैं भी तेरी तरह पानी पर चल सकूं। तब प्रभु ने कहा, आ।
जब पतरस पानी में एक दो कदम आगे बढ़ने लगा, बहुत खुशी महसूस हुई कि देख मैं पानी में चल रहा हूँ, मैं भी मेरे प्रभु की तरह चल रहा हूँ। लेकिन जब थोड़ा आगे गया, एक बड़ी सी हवा उसके सामने आया तो वहाँ डर गया और जब डूबने लगा उसने चिल्लाया, हे प्रभु मुझे बचा ले। तब प्रभु ने अपना हाथ बढ़ाकर पतरस को पानी में से बाहर निकाला और नाव पर चढ़ाया। देखिए, जब उसने चिल्लाने लगा, हे प्रभु मुझे बचा ले, प्रभु ने उसकी सहायता की। bible में एक बात लिखा है, आइए उस वचन को देखेंगे। लूका रचित सुसमाचार अध्याय 19 वचन 10 में इस तरह लिखा है, मनुष्य का पुत्र खोए हुए को ढूंढने और उनका उद्धार करने आया है। मनुष्य का पुत्र खोए हुए को ढूंढने और उनका उद्धार करने आया है। आज प्रभु यीशु आपसे कह रहे हैं, देख तुम संसार में खो गए हो, तकलीफों के कारण, पाप के कारण तुम संसार में खो गए हो, लेकिन आज प्रभु कहता है कि मैं तुम्हें ढूंढ कर तुम्हें बचाने आया हूँ। तुम्हारी जो भी तकलीफ हो, यदि तुम पूरे मन से पुकारोगे, चिल्लाओगे, हे प्रभु मुझे बचा ले, तो मैं तुम्हें बचाऊंगा। जिस तरह पतरस को परमेश्वर ने बचाया, याकूब को अपने भाई एसाव से बचाया, साधु सुंदर सिंह को उस गड्ढे में से बाहर निकाल कर बचाया, आज वही परमेश्वर आपसे कहता है, मैं तुमको, तुम खो गए हो, तुमको ढूंढ कर तुम्हें बचाने आया हूँ। यदि तुम मुझे विश्वास करोगे, यदि मेरी बातों को मानोगे, यदि इस पवित्र शास्त्र bible को पढ़ोगे, तो मैं तुम्हारे जीवन में अद्भुत कार्य करूँगा। वचन पढ़ो, मेरी आज्ञा मानो, मेरे सामने जिस तरह याकूब ने प्रार्थना किया है, प्रार्थना में युद्ध करो, तब मैं तुम्हारे जीवन में आश्चर्य काम करूँगा, तुम्हारा जीवन बदलाऊंगा, कहकर प्रभु कहता है। आपकी जो भी समस्या हो, आपके मुंह खोलकर प्रभु से ये प्रार्थना में बताइए, तो ज़रूर प्रभु आपको मदद करेगा, आपको उस समस्या से बचाएगा। प्रार्थना। अनुग्रहकारी और दयालु परमेश्वर, इस समय आपके चरणों में प्रार्थना करते हैं। दयालु परमेश्वर, आज जितने भी भाई बहन हो, समस्या में हो, मुसीबत में हो, उन सबको याद कीजिए पिता। उनके बीमारियों को निकाल दीजिए, स्मार्टफोन की एडिक्शन से छुटकारा दीजिए, व्यभिचार मन से छुटकारा दे प्रभु। प्रभु पोर्नोग्राफी देखने से छुटकारा दे प्रभु। सारे बीमारियों को चंगा कर। आर्थिक समस्या में रहने वाले हर एक भाई बहन को उनकी समस्याओं से छुड़ा। जो भी ये संदेशों को देखकर प्रार्थना में जुड़े हुए हैं, उन सबको याद कर, उनकी समस्याओं का जवाब दे और उनको बचा ले प्रभु। ये प्रार्थना हमारे उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह के नाम पे विनती करते हैं पिता, आमीन।